हाँ? नहीं क्या? चलिए, गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आज शुरू करते हैं जहाँ से कल छोड़ा था। Let's start with Aurangzeb. चलिए अब शुरू करते हैं अपन लोग औरंगजेब। 1658 से 1707। सबसे बड़ी बात यह सर, ये थोड़ा कैमरा ऊपर करो ना यार, कैमरा देखो, फोटो नहीं आ रही। हम्म, पक्का ठीक। हाँ वही तो, मैं पूरा नहीं आ रहा ना, पीछे होकर के भी नहीं आ रहा। नहीं, नहीं, वो पूरा का पूरा। चलो ठीक है, देखिए, ओ my God यार, ये मिटेगा कैसे? बस ठीक है, चलिए देखिए, औरंगजेब ये जानता था कि उसके पिता अभी जिंदा हैं, तो शाहजहां उस समय कहाँ थे? शाहजहां जब औरंगजेब गद्दी पर बैठा तो वो जिंदा थे, he was alive, first thing. And the second thing was Shahjahan was made prisoner by Aurangzeb, and where he was made prisoner is very important, क्योंकि इनकी जहाँ पे इनको कैद किया गया था उस जगह का नाम है शाह बुर्ज। <coughs> सॉरी, शाह बुर्ज आगरा के किले में है। The place is in Agra fort, ये लिख लीजिएगा, कई बार पूछते हैं। इसी का दूसरा नाम है मुजम्मम बुर्ज।
क्या नाम है दूसरा इसी का? मुजम्मम बुर्ज। शाहजहां यहाँ कितने साल के लिए कैद थे? 1658 में इनकी कैद शुरू हुई थी जब दारा युद्ध हार गया था और शाहजहां ने अंतिम साँसें 1666 में ली थी। जिस रात शाहजहां मर रहे थे उस रात शाहजहां की सारी औरतें उनके बगल में बैठी हुई रो रही थीं। शाहजहां कभी ताजमहल को देखते थे तो कभी होती हुई शाम को देखते थे। सभी औरतों ने मिलकर के शाहजहां से अपने राजा के लिए, औरंगजेब के लिए अंतिम पत्र साइन करवा लिया था कि बाप ने बेटे की सारी गलतियों को माफ कर दिया। शाहजहां ने चिट्ठी में औरंगजेब को लिखा भी था कि बेटा, तुझसे तो अच्छे हिंदू होते हैं जो कम से कम अपने मरे हुए माँ-बाप को पानी पिलाते हैं, लेकिन तूने तो मुझे पानी के लिए भी तरसा लिया। क्लियर? तो शाहजहां के अंतिम दिन बहुत ही ज्यादा बुरे थे। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि आप कितने भी ताकतवर हो, बुरे दिन हमेशा आपकी life, it is, it will not be a cup of tea. बुरे दिन हमेशा फेस करने के लिए आप लोग तैयार रहिए। कोई ना कोई एक ऐसा 10 साल का पीरियड होगा जिसमें आप बुरा समय देखेंगे। इससे कोई भी नहीं बच पाया, चाहे राजा राम हो और चाहे शाहजहां हो। क्लियर? Getting the point? चलिए आगे बढ़ते हैं। गुड मॉर्निंग, <clears throat> good afternoon Ritika. देखिए <clears throat> हो गया सर। शाहजहां की एक बेटी थी जिसका नाम था जहानारा, जो दारा की सपोर्टर थी। शाहजहां के समय या दारा के मरने के बाद में शाहजहां की देखभाल इसी लड़की ने करी। तो ये इसका भी नाम आप लोग ध्यान रखिएगा। जिसने शाहजहां के पास जो थी उसका नाम क्या था? जहान आरा। जहान आरा पहले दारा को पसंद करती थी, लेकिन दारा के मरने के बाद में उसने अपने पिता की सेवा करना पसंद किया। शाहजहां के पुराने ओल्ड डेज में यही उसके साथ रहा करती थी। बदकिस्मत लड़की थी ये। एक बार मखमल के कपड़े पहन करके महल में घूम रही थी, तभी इसके कपड़ों में आग लग गई, जिसकी वजह से वो पूरी जल गई। She was burned और you can say burned. तो यही वो लड़की थी जो जल गई थी। एक अंग्रेज अधिकारी ने आकर के इसका इलाज किया, जान तो बच गई, लेकिन इसकी कभी शादी नहीं हुई। She was never married. ये भी ध्यान रखिएगा, she was never married. यही वो लड़की थी जिसकी कभी शादी नहीं हुई, नेवर मैरिड। यही वो लड़की है जिसने चांदनी चौक बसाया था। क्या बसाया था? चांदनी चौक। ये कहां पड़ेगा? दिल्ली में। यही वो लड़की है जिसकी कब्र निजामुद्दीन औलिया की कब्र के पास में है। She was, when she died, she was buried at Nizamuddin Auliya grave. ये सारे पॉइंट जहानारा के लिए फिक्स हैं जो पूछे जाते हैं, आप लोग लिख लीजिए चाहें तो। क्लियर? एजाज अहमद कैसे हो सर जी? बढ़िया सर, आप बताओ कैसे हो? क्लियर? ये ये सारे पॉइंट लिख लीजिए जहानारा के बारे में। शाहजहां बेचारा इतना बदकिस्मत था कि जिस दिन वो मरा, जहां आरा उसी के पास थी। शाम का समय था, सात सवा सात बजे या बहुत होगा तो सात पैंतालीस होगा, और छह घंटे तक किसी को बताया ही नहीं गया कि शाहजहां मर चुके हैं। हकीम पहले ही जवाब दे चुके थे कि अब ये जीवित नहीं रहेंगे। जहानारा ने ही चार हिजड़ों को बुलाया और एक महल का दरवाजा और दीवार तोड़ करके चुपचाप इसकी लाश को वो लोग ले गए और ले जा करके ताजमहल में ही जाके दफना दिया गया। तो this, this was the end day of life of Shahjahan. इतना क्लियर समझ में आया? आगे बढ़े, शुरू करते हैं अगला राजा, अगला बादशाह जिसको हम कहते हैं औरंगजेब। लिख लिया आप लोगों ने तो मिटा दे रहा हूं मैं पूरा। Now the next king Aurangzeb. कब से कब तक? 1658, अपने पिता को जेल में डाल करके 1707, the longest ruling, सबसे ज्यादा इसने राज किया था, लॉन्गेस्ट रूलिंग किंग। कांग्रेस ने भी भारत पे इतना राज नहीं किया जिसने इसने अकेले किया था। औरंगजेब टू टाइम्स कोरोनेशन, इसने दो बार अपना कोरोनेशन किया। जैसे ओलंपिक की स्टार्टिंग होती है, जैसी पार्टी होती है ग्राउंड में, वैसे ही इसकी पार्टी हुई थी। एक बार में एक हजार लड़कियों ने डांस करना शुरू कर दिया था। पूरे भारत भर से लोग आए थे इसको मुबारकबाद देने के लिए कि इसका राज सही होगा। तो he was coronated twice, दो बार इसका राज्य अभिषेक किया गया। क्लियर? आगे बढ़े। चलिए औरंगजेब के बारे में आपको और क्या बताऊं। He was fundamentalist, fundamentalist king, right. चलिए अब देखते हैं इसने स्टार्टिंग में क्या किया। हार्ड है ना? देखिए डायरेक्ट सवाल औरंगजेब से पूछा जाता है, और क्योंकि आप लोगों का सिलेबस बहुत ज्यादा टफ नहीं है तो don't worry, जितना मैं बता रहा हूं उतना बहुत है। आपका यूपीएससी और पीसीएस के भी एग्जाम सवाल इसी से क्लियर हो जाएंगे। चलिए देखिए औरंगजेब, देखिए इस्लाम में दो चीजें होती हैं, एक होता है दार उल इस्लाम और दूसरी थ्योरी है दार उल हरब। दार उल हर्ब, दार उल हर्ब किस किस की पॉलिसी थी? बाबर, जहांगीर, शाहजहां, अकबर, हुमायूं। लेकिन दार उल इस्लाम किसकी पॉलिसी थी? औरंगजेब की। तो औरंगजेब ने क्या क्या काम उठाया, क्या क्या कदम उठाए? Because he was a fanatic Muslim, he wanted to rule according to Sharia, this was the reason. इसने क्या किया तो चलिए देखते हैं। अकबर अपने दरबार में होली दिवाली खेलता था, वो खुद अपनी रानियों के साथ होली खेलता था। इसने कहा बंद कर दो, मुझे होली खेलने की जरूरत नहीं। सवाल कैसे पूछेंगे? होली का त्योहार किस राजा ने बंद किया? तो औरंगजेब। दिवाली, जहांगीर खुद अपने दरबार में दिवाली खेलता था, इसने कहा दिवाली भी बंद कर दो। क्लियर? रक्षाबंधन, ये सारे के सारे लोग रक्षाबंधन का त्योहार मनाते थे। इसने कहा मुझे राखी बंधवाने की कोई जरूरत नहीं, बंद कर दो। तो राखी भी इसने बंद करवा दी। देखिए सवाल कैसे पूछेंगे, कौन कौन सी चीजें इसने बंद करवाई। क्लियर? <coughs> एक अच्छा काम भी किया, सती प्रथा। हालांकि अकबर ने भी बंद करवाने की कोशिश की थी, इसने भी बंद करवा दी। इसके बाद देखिए <coughs> गैम्बलिंग, जुआ। जहांगीर दिवाली पे खुद तीन दिन जुआ खेलता था, इसने कहा बंद कर दो। तुलादान, तुलादान क्या होता है? बर्थडे के दिन राजा को तोला जाता था, इसने कहा बंद कर दो। झरोकाए दर्शन, राजा अपने लोगों को एक खिड़की से झरोके से दर्शन देता था। इन लोगों ने कहा, ये लोग दिया करते थे जो राजा लिखे हैं ऊपर, इसने कहा बंद कर दो। कुछ टैक्स भी इसने बंद किए, वो टैक्स भी लिख लो। राहदारी, पंधारी, ये दोनों टैक्स इसने बंद कर दिए। कौन सा टैक्स लगाया इसने? जजिया।
हिंदुओं को नौकरी से किसने निकाला? ये लोग हिंदुओं को काम देते थे, इसने हिंदुओं को नौकरी से निकाला। सबसे ज्यादा हिंदू किसके यहाँ काम करते थे? औरंगजेब के राज में, क्योंकि बाद में दोबारा भर्ती करी गई। क्लियर? तो झरोखा दर्शन, होली, दिवाली, ये सब चीजें इसने बंद कर दी। आगे देखिए इसने और क्या-क्या बंद किया। म्यूजिक, इस्लाम में गाना बजाना मना है। सिंगिंग, डांसिंग, तो सारे के सारे नर्तकों को और कलाकारों को इसने दरबार से निकाला। ये लोग ये काम करते थे, इसने ये सारे काम बंद कर दिए। तो म्यूजिक, सिंगिंग, डांसिंग। तो इसके समय सारे के सारे कलाकार जब ये जुम्मे की नमाज पढ़ने के लिए हाथी पे बैठ करके निकला बाहर, तो वो लोग अपने तान तंबूरे की अंतिम यात्रा निकाल रहे थे। इसी के जुलूस इसी के हाथी के आगे से निकाला गया। औरंगजेब ने पूछा भी ये क्या है? तो उन लोगों ने कहा कि जब तुम पैसा नहीं दे रहे हो तो हम लोग अब दफन होने जा रहे हैं। बोले, औरंगजेब ने बताया कि अपने ये जो तबला वबला है ना, इसको इतना गहरा गाड़ना कि इसकी आवाज ऊपर तक ना आए। तो इस तरीके से इसने ये सारे काम बंद कर दिए। आप लोग लिख लीजिए, मैं आपको दो मिनट का समय देता हूं। Thank you.
चलिए देखिए एक बार फिर से मैं आपको रिवाइज करा देता हूं। राहदारी टैक्स इसने बंद किया। राहदारी मतलब क्या होता है? टोल। पंधारी भी इसने बंद कर दिया, जजिया इसने लगाया, हिंदुओं को सबसे ज्यादा नौकरी इसने दी। अकबर और ये सब लोग होली दिवाली ये सब खेलते थे, इसने बंद कर दिया। होली बंद कर दी, दिवाली बंद कर दी, रक्षाबंधन बंद कर दिया, सती बंद कर दी, गैम्बलिंग बंद कर दिया, डांसिंग बंद कर दी, म्यूजिक बंद कर दिया, सिंगिंग बंद कर दिया, तुला दान, झरोकाए दर्शन, हिंदू। और एक चीज लिख लिए, लिख लीजिए, इसने सिक्कों पे कलमा लिखवाना भी बंद कर दिया। तो इस तरीके से इसने काफी सारे काम किए जो इसने लोग करते थे इसके पहले के राजा, इसने उठा करके बंद कर दिए। अब आप लोग खुद ही सोचिए, औरंगजेब ने जो ये कदम उठाए ये उसकी हिंदू जनता के खिलाफ थे। किसके खिलाफ थे? हिंदू जनता के। अब हिंदू जनता इसका जवाब कैसे देगी? हिंदुओं के पास में दो ही चांस थे, या तो सर उठा के जीते या सर झुका के जीते। लेकिन इस बार हिंदुओं ने सर झुका के नहीं, उठा करके जीने की सोची। तो अब आप लोगों से दूसरा सवाल पूछा जाता है औरंगजेब में इसके खिलाफ विद्रोह। तो सबसे पहला विद्रोह इसके खिलाफ किसने किया? नाम था गोकुल। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, the Jat rebellion. The Jat rebellion किसने किया? गोकुल।
लिखते चलिएगा साथ में। जाट रेबिलियन किसने किया? गोकुल। पहला जाट नेता गोकुल और औरंगजेब की सेना के बीच में युद्ध हुआ जिसमें गोकुल मारा गया। गोकुल के बाद अगला नेता कौन हुआ? राजा राम। राजा राम ने क्या बड़ा काम किया था, अगर किसी को पता हो या मैं पहले ही बता दूं, इन लोगों ने हिंदुओं के मंदिर तोड़वा दिए थे। इसकी एवज में राजा राम ने जाकर के अकबर की कब्र ही खोद के अकबर की अस्थियों को आग लगा दी। तो सिकंदरा में जहां पर अकबर लेटा हुआ था, इसकी कब्र को खोद के जलाने वाला जाट कौन था? तो सिकंदरा में इसकी अस्थियों को जलाने वाला कोई और नहीं बल्कि राजा राम ही था। क्लियर? तो <clears throat> बर्न्ट अकबर रिमेन्स, इंग्लिश में लिख लीजिए, बर्न्ट अकबर रिमेन्स। राजा राम के बाद एक और राजा आया। राजा राम को भी 1688 में मौत के घाट उतार दिया गया। इसके बाद 1688 में एक और राजा आया, नाम था चूरामन जाट। क्या नाम था? चूरामन जाट। 1688 में अगला जाटों का राजा कौन आया? चूरामन जाट। चूरामन जाट ने क्या काम किया? स्टैब्लिश्ड भरतपुर। तो भरतपुर राज्य की स्थापना आगरा से 40 किलोमीटर दूर ही करी गई भरतपुर। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। भरतपुर की राजधानी क्या थी? इसकी राजधानी थी कैपिटल वाज डीग। आप लोगों ने डीग के महल देखे होंगे, बड़े फेमस महल है। और इसी में किला, किले का भी नाम लिख लो, जो किला बनवाया गया था, जो सबसे स्ट्रांग किला था भारत का, लोहागढ़। इसको अंग्रेज भी नहीं जीत पाए। इसकी खासियत क्या है किले की? The fort was never conquered up till now. इस किले को तोपें भी इस पे असर नहीं करती थी क्योंकि दीवारें चिपचिपी बनाई गई थी। क्लियर? लिख लीजिए, आपको एक मिनट का समय देता हूं। This was the first rebellion against Aurangzeb by Hindus. आज आप लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं, क्या बात है? रितिका, अंजलि, एजाज, क्या हुआ, कमेंट नहीं कर रहे हो? लिखते चलो साथ में। राजा राम, सिकंदरा, राजा राम ने क्या किया? अकबर की अस्थियों को जला दिया, मतलब सिकंदरा को ही लूट लिया था उसने।
लिख लिया? चलिए बढ़िया अंजलि मैम, लिखते चलिए, मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, फैक्ट्स वैसे ही बता दूँगा। मिटा दूँ? चलिए देखिए, अब एक और रिवोल्ट देखिए जो औरंगजेब के समय हुआ और बड़ा फेमस था। इसे हम कहते हैं संन्यासी रिवोल्ट। क्या कहते हैं? संन्यासी रिवोल्ट। इसी को हम कहते हैं साधु रिवोल्ट। और ये साधु कौन से थे? इनका नाम था मुंडिया। मुंडिया कौन होते थे? मुंडिया साधु कहाँ रहते थे? ये रहते थे रेवाड़ी। रेवाड़ी दिल्ली के पास पड़ता है। और नारनौल, ये भी दिल्ली से सौ डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी पर है। इनको मुंडिया साधु क्यों बोला जाता था? क्योंकि ये अपने सारे बाल काट के रखते थे। कहाँ कहाँ के बाल काटते थे? सर के, दाढ़ी के, आँखों के सारे बाल काट दिया करते थे। इसीलिए इनकी मुंडी तेल लगा के अलग से चमकती थी। सर ये बात पहली बार पता चल रही है, सुनने में मजा आ रहा है, कंफ्यूजन एंड में सुन लेंगे। ओके, कोई दिक्कत नहीं है, राइट। तो मुंडिया साधु क्या करते थे? अपने बाल साफ रखते थे, आँखों के, दाढ़ी के और सब जगह के, और तेल लगा के एकदम चमकती थी इनकी मुंडियाँ, इसीलिए इनको बोला गया मुंडिया साधु। एक बार एक मुगल सैनिक ने मुंडिया साधु के टाट पे डंडा मार दिया। उस मुंडिया ने उसको अपनी इंसल्ट के रूप में लिया। सारे मुंडिया जमा हो गए और उन्होंने मुगल, मुगलों को मार के भगा दिया। इसके बाद जब सेना गई तो उन्होंने सेना को भी मार के भगा दिया। औरंगजेब को बताया गया कि मुंडियाओं के पास में देवी शक्ति है, एक तीर चलाते हैं दस मरते हैं। औरंगजेब ने भी जादू टोने टोटके का सहारा लिया और अब की बार बड़ी सेना भेजी। इतनी बड़ी सेना मुंडियाओं के खिलाफ भेजी कि एक भी मुंडिया जिंदा नहीं बचा। ढूंढ ढूंढ के मुंडियाओं को काटा गया। क्यों? क्योंकि एक दिन में बाल निकल नहीं सकते। सारे मुंडिया ढूंढे गए, पहचाने गए। तो this revolt was called Mundiya Sadhu या संन्यासी रिवोल्ट। किसके समय हुआ था? औरंगजेब। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप लोग लिख लो। मुंडिया साधु रिवोल्ट किसके समय हुआ? औरंगजेब।
चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखिए। अब देखिए, आप मान लीजिए ये औरंगजेब का दरबार है, क्लियर? ये बैठा औरंगजेब और यहां पर बैठे हैं सारे मुस्लिम। मुस्लिम मतलब उसके जितने भी मुस्लिम नोबल्स थे। तो औरंगजेब को सबसे ज्यादा नफरत किससे थी? उसको सबसे ज्यादा नफरत थी राजपूतों से। क्यों? क्योंकि राजपूत उसकी बात नहीं मानते थे। क्यों? क्योंकि राजपूतों का वो समर्थन नहीं करता था। लेकिन ये राजपूत पांच पीढ़ियों से, फाइव जनरेशन से मुगलों की सेवा कर रहे थे। ये इनको हटाना इतना आसान नहीं था। कौन कौन से राजपूत घराने थे? पहला था जयपुर, दूसरा था जोधपुर और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट घराना था वो था आपका मेवाड़। क्लियर? इस तरीके से अनेकों राजपूत राजवंश इनकी सेवा कर रहे थे। जयपुर के राजा कौन थे? राजा जय सिंह। जयपुर के राजा कौन थे? राजा जय सिंह। जोधपुर के कौन थे? अजीत सिंह। और अजीत सिंह के साथ ही एक और नाम लिख लो, दुर्गादास। मेवाड़ के थे राणा राज सिंह। यह लिख लीजिए, फिर आपको एक कहानी सुनाऊंगा बढ़िया, don't worry. और आप लोग खुद सोचिए कि अगर औरंगजेब की जगह आप होते तो आप हिंदू एलिमेंट को कैसे खत्म करते। अगर औरंगजेब की जगह आप बैठे होते और आप मुस्लिमों का साथ देना चाहते थे, लेकिन आपके दरबार में एक तरफ सारे राजपूत राजा बैठते हैं, तो आप कैसे हिंदुओं को या राजपूतों को अपने दरबार से बाहर करते? बताइए, सोच करके देखता हूं किसमें औरंगजेबी दिमाग है। अपने दुश्मनों को कैसे खत्म करोगे? जिसके दिमाग में आए वो तुरंत कमेंट करे। I am giving you one minute time to think how you will finish your enemies, how you will finish your enemies when they are your friends. ऐसे लोगों को कैसे खत्म किया जाएगा? अभी भी ऐसे लोग समाज में हैं। कोई तो कमेंट करो।
कमेंट, फूट डालो उनको, आपस में कनेक्शन तोड़ दो। ओके मैडम, आपके पास दिमाग है औरंगजेबी, ये बात मैं मानता हूं। चलिए सुन लीजिए पहली कहानी। जब राजपूत दरबार में बैठे हो तो उन्हें कैद कर लेते। अरे दीपक सर, कैद कैसे कर लेते? ऐसे तो मोदी राहुल गांधी को कैद कर ले, बोले तू जाएगा ही नहीं बाहर। कुछ और सोचो बढ़िया। आप ऐसे कैद नहीं कर सकते थे, इनकी सेनाएं बाहर ही रहती थी, वो लोग हमला कर देते, बेकार का रक्तपात होता। जब डिप्लोमेसी खेलनी है तो डिप्लोमेसी से जीतो, युद्ध हर चीज का हल नहीं है। इस समय इतना बवाला हो रहा है देश में, उससे क्या मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा। कानून तो पास हो ही चुका है, राइट? तो ऐसा सोचो, डिप्लोमेटिकली सोचो, जीवन में हर जंग को आप दिमाग से जीत सकते हो। चलिए सुन लीजिए क्या हुआ था और कैसे हुआ था। मैं दिखाई पड़ रहा हूं आप लोगों को? डिवाइड एंड रूल, ये सही है रितिका शर्मा। तो अब इसमें पहले घराने की कहानी सुनिए, जो नाम था जोधपुर। जोधपुर के राजा थे जसवंत सिंह। कौन थे? जसवंत सिंह। जोधपुर के राजा कौन थे? जसवंत सिंह। आप लोगों को कल मैंने धर्मत की लड़ाई बताई थी, धर्मत का युद्ध, राइट? तो धर्मत के युद्ध में जो है जसवंत सिंह को आगरा से लड़ने के लिए भेजा गया था। यही कारण था कि औरंगजेब और जसवंत सिंह की दुश्मनी बहुत पुरानी थी। औरंगजेब जैसे ही गद्दी पर बैठा, उसने जसवंत सिंह को सीधे अफगानिस्तान लड़ने के लिए भेजा। अब अफगानिस्तान में भी औरंगजेब के दुश्मन थे और देखने पर जसवंत सिंह भी उसका दुश्मन ही था, लेकिन दोस्ती का दोनों लोग आपस में व्यवहार कर रहे थे। यही कारण था कि जसवंत सिंह को अफगानियों से, अफरीदियों से लड़ने के लिए भेजा गया। एक ऐसे मिशन पर भेजा गया जहां पर उनकी हार या उनकी मौत तय थी। जसवंत सिंह गए और अपने दो राजकुमारों को उन्होंने वहीं खो दिया। जसवंत सिंह के दो लड़के वहीं मारे गए। जसवंत सिंह खुद भी जामरूद नाम की एक जगह पर अपनी ही चोटों से मारे गए। जसवंत सिंह जब मारे गए तो उनकी राजगद्दी, कहां की राजगद्दी खाली हो गई? जोधपुर की। औरंगजेब चाहता था कि वो जोधपुर को मुगलिया सल्तनत में मिला ले, इसीलिए जसवंत सिंह की आठ रानियों में से छह रानियों ने सती किया, लेकिन दो रानियों ने सती नहीं किया। क्यों? क्योंकि वो दोनों की दोनों रानी प्रेग्नेंट थी और प्रेग्नेंट औरतें कभी भी सती नहीं करती थी।
यही कारण था कि इन दो रानियों में से एक रानी को एक लड़का पैदा हुआ। लड़के का नाम रखा गया अजीत सिंह। लड़के का नाम क्या रखा गया? अजीत सिंह। लेकिन ये लड़का औरंगजेब की कैद में पैदा हुआ था। औरंगजेब इसको कभी छोड़ता ही नहीं था कैद से, इसीलिए यहां पर नाम आता है एक ऐसे वीर का जिसका नाम था दुर्गा दास राठौड़। दुर्गा दास ने बहादुरी दिखाई, उसने असली रानी को नकली रानी से और असली लड़के को नकली लड़के से बदल दिया और इन बच्चे को और रानी को लेकर के वो सीधे आगरा से जोधपुर के लिए निकला। जैसे ही जोधपुर के लोगों को पता चला, उनके पास में जो भी हथियार थे वो सारे हथियार और लोग जो जोधपुर के किले में जमा हो गए। किले का नाम था मेहरानगढ़ का किला। रास्ते में तीन बार औरंगजेब की सेना से युद्ध हुआ, लेकिन जख्मी हालत में भी दुर्गादास इस बच्चे को और इस रानी को लेकर के, क्योंकि यही बच्चा राजा जसवंत सिंह का अंतिम वारिस था, इसको लेकर के दुर्गादास जोधपुर पहुंच गया। औरंगजेब की यह सबसे बड़ी हार थी, क्योंकि औरंगजेब जीतती हुई लड़ाई हार चुका था। अजीत सिंह छोटे ही थे, तीन साल या दो साल के, तभी उनको गद्दी पे बैठा दिया गया। बाकी राजपूतों को पता चला तो उन्होंने भी जोधपुर का साथ दिया। औरंगजेब यहां से खाली हाथ लौट करके आ गया, गुस्से में तम तमाया हुआ। सर चित्रों का क्या हुआ औरंगजेब के टाइम? किसका? चित्रकारों का। सर शाहजहां की religious policy, see this, Shahjahan की रिलीजियस पॉलिसी से आप लोगों के एसएससी लेवल पे सवाल नहीं आता है dear friends. I know they have their religious policy, Afghan policy, south policy, international also, तो I know each and everything, but आप लोगों का एसएससी लेवल है, it is not UPSC level. जिस दिन आप यूपीएससी लेवल लेंगे उस दिन I will discuss these things in detail, कोई दिक्कत नहीं है। मैं अकबर को ही सात घंटे तक पढ़ा सकता हूं, आप मेरी बात को समझिए। और कोई सवाल? सर चित्रकारों का, चित्रकारी भी उसने बंद करा दी। ये क्लियर हुआ, समझ में आया? आपको इतना ही याद रखना है, जोधपुर के राजा कौन बने? अजीत सिंह। और किसने बनाया? दुर्गादास राठौड़। इसीलिए राजस्थान में कहावत है आज भी कि पूत जनियो तो दुर्गादास जैसा जनियो वरना मत जनियो। मतलब जब भी कोई औरत प्रेग्नेंट होती है तो लोग कहते हैं, ये गीत गाए जाते हैं कि इसके पेट में जो बच्चा हो वो दुर्गादास जैसा ही बने। क्लियर? आगे बढ़े। नेक्स्ट, चित्तौड़ पूछ रहा हूं, किसके समय चित्तौड़? औरंगजेब के टाइम चित्तौड़ का किला इन्हीं के पास था। किला अकबर ने जीत करके वापस कर दिया था। वापस कैसे कर दिया था? किले की दीवारें तोड़ दी गई थी, मतलब अब वो उतना मजबूत किला नहीं रह गया था। दीवारें तोड़ने के बाद में कोई भी उसमें आसानी से आ और जा सकता था। But for the living place it was given to the Rajput family back, don't worry. किले की चाबियां हालांकि अकबर के ही पास थी। क्लियर? आगे बढ़े। रवि जी आपकी हिस्ट्री बहुत बढ़िया है, आप ढंग से तैयारी करिए, आप यूपीएससी के लिए तैयारी करिए। एसएससी आपके लिए छोटा लेवल है, मैं आपको साफ-साफ बता रहा हूं।
क्लियर? आगे बढ़े, चलिए अगला सुनिए। राणा राज सिंह, मेवाड़ के राणा राज सिंह ने अपनी बेटी का हाथ अजीत सिंह को दे दिया था। इस प्रकार से ये दोनों के दोनों घराने अब आपस में रिश्तेदारी, रिश्तेदारी जो है इनकी हो गई थी। लेकिन यहीं पर 1679 में एक और बड़ी घटना हुई। उस घटना को याद रखना, क्यों? क्योंकि 1679 का साल औरंगजेब किशनगढ़ पहुँचा था। कहां पहुँचा था? किशनगढ़। और किशनगढ़ में क्या खास था? किशनगढ़ की राजकुमारी बड़ी सुंदर थी। इसकी सुंदरता की चर्चा दुनिया भर में होती थी। इस लड़की को देखने ये कहां पहुँचा? किशनगढ़। क्लियर? चलो ये बता देता हूं आपको। किशनगढ़ का किला बड़ा फेमस था। किशनगढ़ कहां पड़ेगा? किशनगढ़ राजस्थान। राजस्थान में भी कहां पड़ेगा? It is near Ajmer. तो 1679 के साल की बात है, औरंगजेब अपनी सेना लेकर के जब लौट रहा था तो उसने किशनगढ़ का घेरा डाल लिया। मतलब औरंगजेब की सेना ने किशनगढ़ के किले को घेर लिया। तो ये खड़ा औरंगजेब, और औरंगजेब ने बोला भी कि अगर तुम चाहते हो कि मैं किले पे हमला ना करूँ तो मेरी एक बात मानो, तुम्हारी जो राजकुमारी है उसकी शादी या तो मुझसे कराओ या मेरे बेटे से कराओ। इसका बेटा भी उस, उसी समय उसके साथ था, नाम क्या था? अकबर। लेकिन किशनगढ़ की राजकुमारी केवल सुंदर ही नहीं थी, अक्लमंद भी थी। She was both bold and beautiful. उसने अपने कड़ों को, कड़े समझते हैं आप लोग जो हाथ में पहनते हैं, उस राजपूत राजकुमारी ने अपने कड़ों को लेकर के राणा राज सिंह के दरबार में और राजपूतों के दरबार में भेजना शुरू कर दिया। ये कहाँ के थे? मेवाड़ के। और ये किसके वंशज थे? ये वंशज थे महाराणा प्रताप के, ये वंशज थे राणा सांगा के, ये वंशज थे राणा कुंभा के, और ये वंशज थे राणा अमर सिंह के। तो ये जो लीनियज थी, जो मेवाड़ की लीनियज थी, जिसमें राणा अमर सिंह, राणा कुंभा, राणा राज सिंह, राणा सांगा, इस प्रकार के वीर थे, इसके हाथ, इसके दरबार में जब इसका पंडित पहुँचा लेकर के चिट्ठी और एक राजकुमारी के हाथ का कंगन, उस चिट्ठी में लिखा था, क्या तुम्हारे जैसे राजा के होते मुझे एक बंदर के मुँह जैसे मुस्लिम बादशाह, बादशाह से शादी करनी पड़ेगी। ये सुन करके राणा राज सिंह का खून खौल उठा और उन्होंने सीधे अपनी सेना तैयार करी और औरंगजेब की सेना के पीछे अपनी सेना लगा दी। अब औरंगजेब घबरा गया, बोले आगे भी सेना है और पीछे भी सेना है, तो क्या किया जाए। इसीलिए औरंगजेब सीधे यहाँ से निकला और दिल्ली पहुँचा। गुस्से में तमतमाया हुआ औरंगजेब दिल्ली पहुँचा। तारीख थी सेकेंड अप्रैल।
1679। बड़ी तारीख थी ये मुगलिया इतिहास की। क्यों बड़ी तारीख थी? क्योंकि इसी दिन औरंगजेब ने जजिया कर दोबारा लगा दिया था। गुस्से में आकर के हिंदुओं से बदला लेने के लिए औरंगजेब ने जजिया दोबारा लगा दिया। क्या लगाया? जजिया। अकबर ने इसको 115 साल पहले खत्म किया था। कब खत्म किया था? 1564 में। और औरंगजेब ने इसको दोबारा लगा दिया। कौन सा टैक्स था ये? जजिया। लिख लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट। औरंगजेब ने जजिया कब हटाया, कब लगाया? औरंगजेब ने जजिया लगाया, <coughs> सॉरी, जजिया is a poll tax. इसको कौन देता है? काफिर। काफिर कौन होते हैं? नॉन मुस्लिम्स। तो औरंगजेब के साम्राज्य में जितने भी नॉन मुस्लिम्स थे उन लोगों पे एक नया टैक्स लगाया गया जिसे हम कहते हैं जजिया। चलिए देख लीजिए, लिख लीजिए, आपके पास एक मिनट का समय है। You have only 1 minute to write all the facts. Thank you. लिख लिए आप लोग, समझ गए कि आपको कैसे याद रखना है? पूरी कहानी सुननी है गौर से, क्यों कहानी याद रहेगी, ऐसे फैक्ट्स नहीं रट पाओगे। कितने किरदार हैं, क्या हुआ। किशनगढ़ की राजकुमारी की वजह से ही टैक्स लगा था हिंदुओं पे। कौन सा टैक्स था? जजिया। चलिए आगे बढ़ा जाए। अब देखते हैं औरंगजेब में ही एक और हेडिंग जो इसी में पढ़ाई जाएगी आपको, उसका नाम है शिवाजी। शिवाजी के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे, या मुझे बताने की जरूरत है? नहीं जानते या जानते हैं तो बताइए, फटाफट कमेंट करिए, उसी हिसाब से आप लोगों को शिवाजी बता दिया जाएगा।
शिवाजी बताना पड़ेगा पूरा आप लोगों को। चलिए शिवाजी बता देता हूं, डोंट वरी। शिवाजी का जन्म, शिवाजी की बर्थ शिवनेर के किले में। कौन से किले में हुई थी? शिवनेर के किले में। इनके पिताजी का नाम, फादर का नाम था शाहजी भोसले। यह सवाल एक बार आईएएस में पूछा गया था कि शिवाजी की जात कौन सी है, तो जात पिता की जात पे ही होती है। कौन सी जात है? भोसले। और भोसले ही लिखना, शाहजी भोसले। मां का नाम जीजाबाई। मदर क्या नाम था? जीजाबाई। और जीजाबाई कहाँ रहा करती थी? पुणे। क्यों पुणे रहती थी? क्योंकि इनको इनके पति छोड़ चुके थे। ऐसा नहीं था कि शाहजी ने दूसरी शादी कर ली जीजाबाई को छोड़ करके, नहीं, शाहजी जिसके यहाँ नौकरी करते थे उसने मना किया था कि तुम जीजाबाई से नहीं मिलोगे। जानते हैं बट आधी अधूरी जानकारी, चलिए मैं पूरी जानकारी आपको देता हूं। तो यही कारण था कि जब शिवाजी जीजाबाई के पैदा हुए तब तक शाहजी जीजाबाई को छोड़ चुकी थी। इसीलिए शाहजी ने अपने बेटे, शाहजी ने अपने बेटे के लिए एक सबसे अच्छा टीचर रखा जिसका नाम था दादाजी कोंडदेवा। क्या नाम था? दादाजी कोंडदेवा। दादाजी कोंडदेव ने ही शिवाजी को मिलिट्री ट्रेनिंग दी थी। क्या दी थी? Military training. जो अकबर के लिए बैरम खान था वही शिवाजी के लिए दादाजी कोंडदेव थे। लेकिन शिवाजी को अभी और भी टीचर मिलेंगे। इनके धार्मिक टीचर, धार्मिक, इनके रिलीजियस टीचर कौन थे? इनके रिलीजियस टीचर थे तुकाराम। पहला ऑप्शन आए तो तुकाराम टिक करना, और दूसरा रामदास। इन्हीं से इन्होंने सीखा था हिंदू पद पद शाही, मतलब हिंदुस्तान का राजा हिंदू होना चाहिए, हिंदू पद पद शाही। और ये चलेगा। आप लोगों ने अब्दाली पिक्चर देखी है, उसमें भी यही सपना था मराठों का, हिंदू पद पद शाही, हिंदुस्तान का राजा हिंदू होना चाहिए। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अब देखिए और शिवाजी की बातें। शिवाजी की पहली पत्नी, इनकी पहली वाइफ, नाम था साई बाई निम्बालकर। क्या नाम था? साई बाई निम्बालकर।
इससे इनको लड़का भी हुआ, नाम क्या रखा गया? शंभाजी। और शंभाजी को भी एक लड़का हुआ, शंभाजी को मतलब शंभाजी की पत्नी को। शंभाजी की पत्नी कौन थी? येसुबाई। इन दोनों को भी एक लड़का हुआ, नाम रखा गया Shahu. Clear? Are you getting it? This is only Shivaji CV, CV of his family, क्योंकि यहीं से सारी बातें पूछी जाती हैं। और इनकी पहली वाइफ थी ये, और दूसरी वाइफ कौन थी? दूसरी वाइफ का भी नाम लिख लो, मोहिते, जिससे इनको एक और लड़का पैदा हुआ जो थोड़ा सा कम था, नाम था राजा राम। राजा राम की भी शादी हुई आगे चल करके, राजा राम वेड्स ताराबाई, और ताराबाई को भी एक लड़का पैदा हुआ, नाम रखा गया शिवाजी। तो don't get confused between this Shivaji and that Shivaji. तो he was Shivaji 1 and he was Shivaji 2। Clear? Note कर लीजिए आप लोग, ये पूरा का पूरा सीवी है इनका, यहीं से आगे तक चलेगी लड़ाई 50 साल। एक मिनट दिया आप लोगों को, नोट करिए सारे फैक्ट्स। किसके?
अरे यार बहुत आगे निकल गया तुमने।
ये एक्चुअली आवाज़ चली गई।
कोई बात नहीं, कहानी जरूर सुना दूँगा यार। अब आ रही है आवाज आप लोगों को? अब आवाज आ रही है आप लोगों को? यस लिख के भेजिए, फिर शुरू करता हूँ। अब कहाँ से शुरू करना है बताइए। अब वैसे भी शिवाजी ठीक बना है छोटा सा,
बढ़िया।
शिवाजी का पोज देख रहे हो। चलिए शुरू करते हैं। कहां से शुरू करना है बताइए? शिवाजी के बाद लिखवाया, ठीक है चलो यहां से शुरू करता हूं, सुन लीजिए, ठीक है। शिवाजी की पूरी कहानी सुन लो अब तुम लोग, आवाज आ रही है ना? फैक्ट्स लिखवा दूंगा बाद में, don't worry. जमींदार से बताओ सर, ठीक है जमींदार से बताता हूं आप लोगों को। आठ मिनट से कुछ भी नहीं सुना, बहुत अच्छा। It was my mistake, sorry, extremely sorry for that. ये मैंने गौर ही नहीं किया कि आवाज नहीं आ रही है। सर वो आवाज बंद कर दो। चलिए शुरू करते हैं, राइट। देखिए शिवाजी ने अपना कैरियर जमींदारी, शिवाजी ने अपना कैरियर हाईवे रॉबर के रूप में शुरू किया था। हाईवे रॉबर क्यों शुरू किया? क्योंकि शिवाजी को अपनी सेना खड़ी करनी थी और अपनी सेना के लिए पैसा चाहिए था, इसीलिए शिवाजी वहां के लोकल जमींदारों को लूट लिया करते थे। लोकल जमींदारों को लूटने के बाद में शिवाजी को जो पैसा मिलता था, जो धन मिलता था, उस धन को शिवाजी अपने पास जमा कर लेते थे और थोड़ा सा पैसा अली आदिल शाह जो बीजापुर के सुल्तान थे उसको भेज दिया करते थे, राइट। तो जब बीजापुर के सुल्तान को पता चला कि शिवाजी ज्यादा पैसा अपने पास रखते हैं और थोड़ा सा उसको भेजते हैं, तो बीजापुर के सुल्तान ने शिवाजी को डांटा चिट्ठी लिख करके। और क्या, झूठ थोड़ी ना बोल रहा हूं यार, समझ रहे हो? तो इसके बाद में क्या हुआ कि शिवाजी को जब चिट्ठी मिली तो उस पर लिखा हुआ था कि अगर तुमने मुझे मेरी रकम नहीं दी तो मैं तुम्हारे पिता को जेल में डाल दूंगा। पिता कौन? शाहजी भोसले, उन्हीं के यहाँ काम किया करते थे। इस पर शिवाजी ने इसका बखूबी जवाब दिया। क्या जवाब दिया कि अली आदिल शाह, अगर तुमने मेरे पिता को जेल में डाला या मेरे परिवार को कष्ट में डाला तो मैं तुम्हारे खिलाफ तो मैं तुम्हारे खिलाफ मुगलों की मदद करूंगा। इस पर अली आदिल शाह घबरा गया और उसने सोचा कि शिवाजी की बढ़ती हुई ताकत को तुरंत ही खत्म कर दिया जाए, इसलिए उसने अपने सबसे ताकतवर सेनापति अफजल खान बीजापुरी को भेजा। अफजल खान बीजापुरी साढ़े छह फुट लंबा चौड़ा था। जैसे ही उसको दरबार में पता चला कि शिवाजी जैसे चूहे को पकड़ने के लिए भेजा गया है, तो उसने कहा कि मैं शिवाजी को बिना घोड़े से उतरे ही पकड़ लाऊंगा, तुम देखना।
I will capture Shivaji without dismounting the horse. ऐसी बड़ी बड़ी बातें करके अफजल खान शिवाजी पे हमला करने के लिए पुणे के आसपास तक पहुँच गया। अफजल खान की सेना ने सब जगह तबाही मचा दी, क्योंकि शिवाजी खुली जंग नहीं करते थे, छापामार युद्ध किया करते थे। इसीलिए अफजल खान ने शहरों को आग लगा दी, खेतों को आग लगा दी गई, बिल्डिंगों को तोड़ दिया गया, जितनी हो सका इसने लूटपाट करी और जनता को नुकसान पहुँचाया। अब अफजल खान को तब भी जब शिवाजी नहीं मिले, उसको अपना अभियान फेल होता हुआ दिखा, पैसा खर्चा हो रहा था बड़ी तेजी से। इसीलिए अफजल खान ने सोचा कि एक मीटिंग रखता हूँ, इस मीटिंग के अंदर जब शिवाजी मुझसे मिलने आएँगे तभी मैं शिवाजी को पकड़ करके और अपने हाथों में दबा करके मौत के घाट उतार दूँगा। लेकिन शिवाजी को पहले ही किसी ने बता दिया कि अफजल खान की नीयत ठीक नहीं है। इस पर अफजल खान और शिवाजी जब आपस में मिले तो शिवाजी ने अपने हाथों में एक हथियार पहन रखा था जिसे हम कहते हैं बगनक। क्या कहते हैं? बगनक। ये क्लैंप टाइप का होता है, जैसे आजकल के बच्चे कॉलेज में क्लैंप पहन के जाते हैं जब उनकी लड़ाई होती है। शिवाजी ने ऐसा ही बगनक पहन रखा था और जैसे ही शिवाजी अफजल खान के गले मिले, जैसे ही शिवाजी अफजल खान के गले मिले, वैसे ही अफजल खान ने उनको दबाना शुरू कर दिया। जितना तेजी से अफजल खान ने उनको दबाया, शिवाजी ने यह बगनक अफजल खान की पीठ में घुसेड़ दिया। अफजल खान शिवाजी को जितना दबाता चला गया, उतना ही बगनक उसकी अपनी रीढ़ की हड्डी में घुसते चला, घुसता चला गया और शिवाजी ने पीछे से उसकी कमर फाड़ के रख दी। अफजल खान की सेना ने जब अपने ही सेनापति को इस तरीके से मरते हुए <coughs> मरते हुए देखा तो सेना तितर बितर हो गई। लेकिन शिवाजी ने अफजल खान की सेना के साथ में बड़ा अच्छा सलूक किया। उनको दो ऑप्शन दिए। पहला, अपने घोड़े और अपने हथियारों को लेकर के मेरी सेना में जमा हो जाओ। दूसरा, अगर तुम मेरी सेना में नहीं रहना चाहते हो तो अपने कपड़े और अपने घोड़े, अपने हथियार यहीं छोड़ करके चले जाओ, ताकि रास्ते में तुमसे पूछे कोई कि तुम्हारी ये हालत किसने करी, तो बताना कि शिवाजी ने ये कंडीशन करके वापस भेजा है। अब शिवाजी का लेवल बढ़ गया। क्यों बढ़ गया? क्योंकि शिवाजी ने बीजापुर के सुल्तान के सेनापति की सेना को पराजित कर दिया। क्लियर? अब क्लियर हुआ? क्लियर हुआ तो लिख लीजिए, लिख दीजिए यस। आगे बढ़ेंगे फिर। सबको आवाज आ रही थी? You have all people have heard the episode of Afzal Khan. Please tell me yes, then I will start second episode of Shaista Khan. Don't worry, there are 4 to 5 episodes of Shivaji जहाँ से सवाल डायरेक्ट पूछा जाता है।
Not coming now after पंद्रह मिनट में कमिंग।
हाँ भैया ठीक है, पूरे नेकेड नहीं गए थे, थोड़ा बहुत पहन रखा था। अरे जब सेना ऐसे जाएगी ना तो लोग पूछेंगे भैया ये हाल तुम्हारा किसने किया, ठीक है। हाँ, आधे लोगों ने शिवाजी की सेना को ज्वाइन किया, आधे लोगों ने वापस जाना पसंद किया। Don't worry, आप लोग सेना की चिंता छोड़िए, सेनापति की चिंता करिए। आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट एपिसोड देखिए शिवाजी का। अगला एपिसोड, औरंगजेब को जब पता चला कि शिवाजी ने यह किया है तो औरंगजेब तिलमिला गया। औरंगजेब ने नूर जहां के पोते को, जिसका नाम था शाइस्ता खान, उसको भेजा। किसको भेजा? शाइस्ता खान। कहां से भेजा गया था? मुगल दरबार से। He was sent from Mughal court. Shaista Khan कहां से भेजा गया? मुगल दरबार से। शाइस्ता खान एक ताकतवर सेनापति था। जब उसको शिवाजी जैसे चूहे को पकड़ने के लिए भेजा गया तो वो भी मुस्कुराया, उसको लगा ये भी कोई काम है, बड़ी आसानी से हो जाएगा। शाइस्ता खान ने पुणे पे कब्जा कर लिया। उसने वही गलती करी जो अफजल खान ने करी थी। शाइस्ता खान ने पुणे शहर के जो महल था उस पे कब्जा कर लिया और पुणे में लोगों की एंट्री बंद कर दी। शिवाजी को फिर भी शाइस्ता खान ढूंढ नहीं पाया, लेकिन शिवाजी की पुरानी जागीर पे कब्जा करके, शिवाजी के पूर्वजों के महल पे कब्जा करके आराम से बैठा हुआ था। जब कुछ समय बीत गया तो शिवाजी ने एक चाल खेली। चाल क्या थी? जो लोग यहां रहते थे उन लोगों में से एक ने कहा कि साहब लड़की की शादी है, कम से कम बारात को तो आने दो। तो भाई साहब 200 लोगों की बारात उस दिन पुणे शहर में आ गई। कितने लोग आ गए? 200। शाम को 200 लोग और आए। बोला गया कि मराठा बिजनेसमैन है, पिटेंगे तो पैसा देंगे। तो ये 200 लोगों की भी एंट्री कर दी गई। इसके पहले तो मराठों की एंट्री बंद थी। अब शिवाजी पुणे में दाखिल हो चुके थे और शिवाजी जानते थे कि जिस महल में शाइस्ता खान और उसका लड़का रुका हुआ है, इस महल में कुछ चोर दरवाजे और चोर रास्ते हैं जो शिवाजी के पूर्वजों ने बनाए थे।
उसी दिन रात को शिवाजी अपने बेहतरीन 400 लड़ाके, देखिए मुझे बताने की जरूरत नहीं कि इस बारात में दूल्हा कौन था, ऑफ कोर्स शिवाजी थे। अब शाम रात के समय जब रात ढल गई, अंधेरी रात थी एकदम, उसी रात को शिवाजी ने अपने 400 बेहतरीन लड़ाके लेकर के उस महल की वो खिड़की तुड़वा दी और चोर रास्ते से महल के अंदर घुस गए। इतनी रात को एकदम से हमला हुआ। शाइस्ता खान और उसके लड़का समझ ही नहीं पाए कि हुआ क्या। शाइस्ता खान का लड़का मारा गया। किसका लड़का मारा गया? His son died. और शाइस्ता खान जो आराम कर रहा था, सो रहा था, एकदम से हमले की वजह से उठा, लड़ा, लेकिन उसका अंगूठा काट लिया गया। शाइस्ता खान बेचारा जंगलों की तरफ भागा अपनी जान बचाने के लिए। तो इस तरीके से अब शिवाजी ने दो बड़े सेनापतियों को हरा दिया, एक अफजल खान बीजापुरी और दूसरा शाइस्ता खान। लिख लीजिए किसको हराया मुगल दरबार के? शाइस्ता खान। धीमे धीमे करके शिवाजी के पास अब 30 से ज्यादा किले हो चुके थे। इन किलों को क्या बोलते थे? It these forts were called घड़ी। किलों को क्या बोलते थे? घड़ी। और ये होते क्या थे? ये होते थे मड फोर्ट्स। क्या होते थे ये? Mud forts. Clear? लिख लीजिए। उसके बाद एपिसोड 3 शुरू करते हैं शिवाजी का। अफजल खान और शाइस्ता खान ने शिवाजी को जो नुकसान पहुंचाया था उसकी कीमत अदा करने के लिए शिवाजी ने 1664 में सूरत को लूटा। किसको लूटा? सूरत को। यह सवाल पूछा जाता है, सूरत का प्लंडर किसने किया? शिवाजी। कब किया? 1664। क्यों किया? Because of heavy losses occurred by the Mughal armies in the territories of Shivaji. और जो पैसा ये सूरत से लाए थे उसको रॉबिन हुड की तरह उन्हीं लोगों में बांटा गया जिनके घर और खेत औरंगजेब की सेना ने जला दिए थे। Now Shivaji was having the image of Robin Hood in Maharashtra. Shivaji अमीरों को लूट करके गरीबों को पैसा दान करने लगे थे। शिवाजी का सपोर्ट हर दिन बढ़ता जा रहा था। ऐसी खबरें जब औरंगजेब को मिली तो वो तिलमिला गया। इसी तिलमिलाहट में औरंगजेब ने अपने सबसे बेहतरीन सेनापति को भेजा जिसका नाम था जय सिंह। जय सिंह आमेर के राजपूत थे और शिवाजी के पूर्वज भी सिसोदिया वंश के ही राजपूत थे जो राजस्थान से माइग्रेट होकर के महाराष्ट्र चले गए थे। अब तीसरा एपिसोड में कौन आएगा? It was जय सिंह। और जय सिंह कहाँ के राजा थे?
अंबर या आमेर। कब भेजे गए? 1665। एक एक करके जयसिंह ने शिवाजी के हर किले को जीतना शुरू किया। शिवाजी मिले तो इनको भी नहीं, लेकिन कई बार शिवाजी की सेना को इन्होंने पराजित किया और शिवाजी को संधि करने के लिए बाध्य किया। तो जयसिंह जानते थे कि शिवाजी को मार करके एक हिंदू का खून अपने सर पे क्यों ले, इसीलिए एक संधि पे दस्तखत किए गए जिसे हम कहते हैं ट्रीटी ऑफ पुरंदर। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। किस साल हुई? ये हुई 1665। So this is very important, ये कई एग्जाम में पूछी गई है, ट्रीटी ऑफ पुरंदर। इसका सबसे बड़ा फायदा क्या हुआ कि शिवाजी को मारा नहीं गया बल्कि शिवाजी से दोस्ती कर ली। क्यों दोस्ती करी जयसिंह ने? क्योंकि पहले ही औरंगजेब, क्योंकि पहले ही औरंगजेब <clears throat> जो है, पहले ही औरंगजेब, देखिए औरंगजेब <clears throat> सुन्नी मुसलमान था और दक्षिण में जो मुस्लिम राज्य थे वो शिया थे। जयसिंह बंगला साहब का बंगला भी उनका था। जयसिंह बंगला कौन सा है मैं बताऊंगा कितने बंगले थे इनके, don't worry, right. आगे बढ़ते हैं। अभी अभी तुम लोग मूड बनाने दो यार, समझा करो। कहां पर था मैं भूल गया। पुरंदर, हाँ पुरंदर की संधि। जयसिंह जानते थे इस बात को कि एक हिंदू को मार करके कुछ नहीं मिलेगा। औरंगजेब पहले ही शिया मुस्लिम राज्यों से युद्ध कर रहा है, बीजापुर, गोलकुंडा, निजाम शाही, बिरार शाही, बिदर शाही। तो जितने भी शिया राज्य थे, देखिए शिया और सुन्नी आपस में इनकी नहीं जमती, क्लियर? <coughs> क्यों नहीं जमती? <coughs> That is different topic of debate, उसको हम नहीं लेंगे हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से, वो धार्मिक पॉइंट ऑफ व्यू से है। औरंगजेब का सपना था कि वो शिया मुसलमानों के बच्चों को और राजाओं को अपने यहां ग्वालियर के किले में कैद करेगा, इसीलिए अपने जीवन के अंतिम 26 साल वो लड़ने के लिए दक्षिण भारत पहुंचा। लेकिन शिवाजी उसके पहले की घटना है, ठीक है। तो जयसिंह ने जब पुरंदर की संधि करी तो 56 में से 23 किले अपने पास ले लिए शिवाजी के, और शिवाजी को बोले कि तुझको राजा बनना है, तुझको हम राजा बना देंगे, औरंगजेब से तुझको राजा बनवा देंगे। शिवाजी महाराष्ट्र के राजा बनना चाहते थे, इसीलिए ये धोखे में आ गए। जयसिंह की जबान पक्की थी। जयसिंह ने जबान दी कि शिवाजी तुम आगरा पहुंचो, हम तुमको आगरा में औरंगजेब से मिलवा करके तुमको राजा बनवा देंगे और दोस्ती कर लेना। शिवाजी ने भी देखा कि अच्छा मौका है, निजाम शाही, बिदर शाही और बीजापुरी तो सब खत्म हो रहा है, मैं अपने राज्य को बढ़ा लूंगा। इसीलिए सोलह सौ छाछठ में, 1666 में शिवाजी और उनका बेटा संभाजी जयसिंह के कहने पर, जिसने शिवाजी की जान माल का सुरक्षा का वादा किया था, ये लोग आगरा के लिए रवाना हुए और आगरा पहुँचे। तो अब अगला एपिसोड देखिए, शिवाजी इन आगरा। तो शिवाजी जब आगरा पहुँचे तो शिवाजी आगरा कब पहुँचे? 1666। आगरा में जहाँ पे रुके उस महल का नाम था जयपुर महल। और जयपुर महल किसने बनवाया था? जयपुर महल राजपूतों की संपत्ति था और यह संपत्ति जय सिंह की थी। जय सिंह ने शिवाजी की सिक्योरिटी में कोई चूक ना हो, क्योंकि शिवाजी और औरंगजेब आपस में दुश्मन थे, इसीलिए जयसिंह ने अपने 5000 सैनिक इस महल के आसपास उतार दिए। इस प्रकार से शिवाजी की सिक्योरिटी बड़ी टाइट हो गई। लेकिन जब शिवाजी औरंगजेब से मिलने उसके दरबार में पहुँचे तो उस दिन औरंगजेब का बर्थडे था। पूरे हिंदुस्तान भर से लोग आए हुए थे और शाइस्ता खान, जिसको शिवाजी ने पराजित किया था, वो रिश्तेदार होने की वजह से औरंगजेब के बगल में बैठा हुआ था। इसीलिए शिवाजी को गुस्सा आ गया, शिवाजी को लाइन में खड़ा कर दिया गया। यही कारण था कि शिवाजी औरंगजेब के दरबार से बिना मिले ही वापस आ गए। अब औरंगजेब को जब पता चला कि शिवाजी और उनका बेटा संभाजी औरंगजेब को पीठ दिखा करके आए हैं, तो औरंगजेब ने भी अपनी 10,000 की सेना जयपुर महल को घेरने के लिए भेज दी। 2-3 महीने तक ये ब्लॉकेज चलता रहा। जब शिवाजी को लगा कि अब कुछ नहीं हो सकता है, तो शिवाजी ने इसको बोला, किसको? जयसिंह को, कि अपनी सेना हटाओ। जयसिंह ने अपनी सेना हटा ली। लेकिन शिवाजी ने भी एक चाल खेली। उसने औरंगजेब को बताया कि भैया औरंगजेब के भैया औरंगजेब, अब मेरे मरने का समय निकट आ गया है, इसीलिए अब मेरे मरने का समय निकट आ गया है, इसीलिए मैं दान पुण्य करना चाहता हूं। दान पुण्य करने के लिए शिवाजी ने मिठाइयां मंगवानी शुरू करी। बड़ी-बड़ी टोकरियों में मिठाई महल के बाहर भेजी जाती थी। पहले तो दरबारी ढंग से चेक करते थे, लेकिन जब ये डेली का काम हो गया तो दरबारी भी ढीले पड़ गए। और एक दिन इन्हीं टोकरियों में शिवाजी और उनका बेटा संभाजी सीधे भागे। इन्हीं टोकरियों में छिप करके ये पहुँचे वहाँ जहाँ पे इनके घोड़े इंतजार कर रहे थे। तो शिवाजी और संभाजी तुरंत ही वहाँ से निकल लिए। पूरा महाराष्ट्र अपने राजा का इंतजार कर रहा था और जैसे ही महाराष्ट्र को खबर मिली कि शिवाजी और संभाजी औरंगजेब की कैद से रिहा होकर के पहुँच रहे हैं, पूरा महाराष्ट्र जलने लगा। अब मुगलों के खिलाफ लड़ाई और तेज कर दी गई। तो this is episode of Jai Singh.
चलिए अब देखिए 1674 कोरोनेशन ऑफ शिवाजी, खत्म करेंगे शिवाजी को। 1674 कोरोनेशन ऑफ शिवाजी कहां पर हुआ? रायगढ़ के किले में। इनको टाइटल क्या मिला? छत्रपति शिवाजी। किसने किया था? बनारस के पंडित थे। बनारस से 1000 पंडित गए थे महाराष्ट्र। क्लियर? तो बनारस से एक पंडित था जिसका नाम था वाघभट्ट या नागभट्ट, मुझे अच्छे से नाम याद नहीं है, आप लोग देख लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा। ये 1000 ब्राह्मणों को लेकर के पहुंचा। शिवाजी जब जेल से रिहा हुए तो, तो पहले पहुंचे थे इलाहाबाद, इलाहाबाद से बनारस, बनारस में पंडितों से बात हुई थी तो बोला गया हम तुमको बना देंगे राजा, चिंता मत करो। तो बनारस फर्स्ट कोरोनेशन, ये ध्यान रखना, शिवाजी का भी दो बार राज्य अभिषेक हुआ है, लोगों को ये बात पता नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन जैसे ही ये राज्य अभिषेक हुआ, इसके 11 दिन बाद, आफ्टर 11 डेज, शिवाजी की मां जीजाबाई मर गई। His mother Jijabai died. तो यह सवाल भी पूछ लिया जाएगा कि शिवाजी के कोरोनेशन के बाद डेथ किसकी हुई थी? जीजाबाई। जीजाबाई के मरने के बाद इसको बड़ा ही खराब मुहूर्त माना गया, इसीलिए उनका सेकंड टाइम कोरोनेशन हुआ। इस बार जो कोरोनेशन हुआ वो किस पंडित ने किया? तो वो महाराष्ट्र के ही पंडितों ने महाराष्ट्रियन तरीके से ही राज्याभिषेक किया और इनको उपाधि वही मिली, छत्रपति शिवाजी, हिंदू धर्मोद्धरक। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। हिंदू धर्मोद्धरक की उपाधि किसको दी गई थी? शिवाजी धर्मोद्धरक। गौपालक, गायों को पालने वाला, गौ पालक। गौ पालक राजा कौन हुआ? शिवाजी। लिख लीजिए, ये सारे फैक्ट्स इंपॉर्टेंट है, आपके पास 2 मिनट है। सर बाद में जयसिंह को पॉइजन कर दिया था औरंगजेब ने, ये सब बातें मत पूछो, वो जसवंत सिंह को किया था पॉइजन। आप लोगों ने प्रिंस ऑफ पर्शिया देखी है, उसमें राजा को एक ऐसा कोट पहनाया जाता है जिस कोट को पहन के वो राजा मर जाता है। तो ये काम औरंगजेब ने जसवंत सिंह के एक लड़के के साथ में किया था जिसको पार्टी में कोट पहना दिया था और वो वहीं मर गया था। तो again this scene from Prince of Persia has been taken from Indian history episode Aurangzeb.
तो खराब इन बच्चों को पढ़ा किया जाए
चलिए आगे बढ़े, आगे चले। ये लिख लिया first coronation, second coronation, it is very important. Hindu धर्मोद्धरक, गौपालक और छत्रपति, ये तीनों टाइटल किसको मिले थे? शिवाजी को। इन्हीं का सपना क्या था? यहीं पे लिख लो, हिंदू पद पदशाही, हिंदू पद पदशाही। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए। अब शिवाजी की डेथ, इनको मारना जरूरी है। हालाँकि शिवाजी जब मरे तो मात्र तिरपन साल के थे, he was too young to die, बुखार से ये मर, ये इनकी मौत हो गई थी। शिवाजी की मृत्यु हुई 1680 में, और 1680 में ही शिवाजी का लड़का संभाजी गद्दी पर बैठा। क्या नाम था इनके लड़के का? संभाजी। अपने पिता की खूबियों के बिल्कुल विपरीत, बिल्कुल विपरीत संभाजी जिंदगी में एक अय्याशी करने वाला इंसान था। Sir I was saying that Gurdwara Bangla Sahib was originally a bungalow of Jai Singh, known by the name of Jai Singhpura. My dear friend Ravi, ये मुझे देखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि मुझको नहीं लगता कि गुरुद्वारा बंगला साहब किसी की बिल्डिंग पे बना होगा, लेकिन वो जगह वही थी, ये कंफर्म आपकी बात एकदम सही है। समझ रहे हो? हो सकता है जमीन जयसिंह से ली हो, लेकिन ये डाउट है मेरे को। वैसे ये जानकारी आपको कहां से मिली वो सोर्स भी लिख दो।
1680 में, अरे मैं जो पढ़ा रहा हूं उस पर ध्यान देना, क्यों परेशान है, कुछ नहीं बचेगा, सिलेबस में कुछ नहीं छूटता। तो शंभाजी अपने पिता के बिल्कुल विपरीत अय्याशी करने वाले एक इंसान थे। इनको कोई मतलब नहीं था कि औरंगजेब इनका दुश्मन है या दोस्त है। ये गद्दी पर बैठे और इन्होंने अय्याशी करना शुरू कर दिया। He was a prince who loved wine and women. बात खत्म। इनके कैरेक्टर को लेकर के यही बात लिखी जाती है। और इस काम में इनका सबसे बड़ा मददगार इन्हीं का एक दोस्त था जिसका नाम था कवि कलश। कवि कलश को महाराष्ट्र में लोग कलसू बुलाते थे। क्यों? क्योंकि ये सबसे लड़ता घूमता था। कवि कलश उज्जैन का ब्राह्मण था जो शिवाजी का राज्य अभिषेक करने आया था, लेकिन मीठी मीठी बातें करके ये यहीं पर रह गया। और शंभाजी की पत्नी, उनका नाम था येसुबाई। क्या नाम था? येसुबाई। और शंभाजी को एक बेटा भी इनकी पत्नी को पैदा हुआ, नाम क्या रखा गया? शाहू। शाहू आप लोगों ने देखा होगा, ये पिक्चर आई थी मस्तानी, उसमें जो बूढ़ा बैठा था वही शाहू है। तो उस समय ये मात्र सात साल का था। नौ साल तक शंभाजी ने सिर्फ और सिर्फ अय्याशी करी, 1680 से 89 तक। अपने पिता का गंदा खून था ये आदमी, लेकिन ऐसा नहीं बोल सकता मैं। क्यों? क्योंकि अब जब ये मरेंगे तब आपको पता चलेगा कि शंभाजी ने मरते मरते पूरे भारत को बताया कि उनकी रगों में ही शिवाजी का ही खून बहता है। तो एक बार 1689 में शंभाजी सुबह सुबह मंदिर के दर्शन करने के लिए निकले। कौन कौन से चार लोग मंदिर के दर्शन करने के लिए निकले थे? पहले शंभाजी, दूसरे कवि कलश, तीसरी येशुबाई और चौथा उनका बेटा शाहू। जिस रास्ते से ये जा रहे थे, सुबह चार बजे का समय था। इस रास्ते में सुबह चार बजे सुनसान था, इसीलिए इन्होंने ज्यादा सेना नहीं ली। लेकिन मंदिर पहुंचने के पहले ही जिस रास्ते से ये जा रहे थे उसी रास्ते से युद्ध जीत करके मुगल सेना वापस आ रही थी। जैसे ही मुगल सेना ने छत्रपति को देखा, इनको अरेस्ट करने के लिए वो मुगल सैनिक भागे। छत्रपति भागे, छिप गए, लेकिन लंबे बाल होने की वजह से इनको पहचान लिया गया कि यही है छत्रपति संभाजी। संभाजी को जेल में डाला गया। औरंगजेब को जब बताया गया कि संभाजी जेल में है, उसको विश्वास नहीं हुआ। डुस्की जेल में औरंगजेब खुद उससे मिलने पहुंचा। औरंगजेब ने संभाजी को तीन शर्तें दी कि तुम्हारी जान छोड़ दी जाएगी। पहली, जो मुगल अधिकारी तुम्हारी मदद करते हैं उनके नाम मुझको बता दो। दूसरी, सारे किलों की चाबी मुझको दे दो। और तीसरी, जो सोना शिवाजी ने सूरत से लूटा है वो वापस करो।
इस पर संभाजी बोले, पहले तू एक काम कर, तेरी बेटी की शादी मुझसे करा दे। कवि कलश बोला, हाँ सही बोले सही बोले। तो बताइए औरंगजेब ने इनको क्या सजा दी होगी? आप लोग लिख के बताएंगे, अगर आप औरंगजेब होते तो इनको क्या सजा देते। औरंगजेब ने इनको क्या सजा दी होगी संभाजी को? यह तो पक्का है कि काटा होगा, पर कैसे काटा होगा, हॉरिजॉन्टली कि वर्टिकली? औरंगजेब ने संभाजी को सजा दी, संभाजी और कवि कलश, क्योंकि कवि कलश भी वहीं था। औरंगजेब ने संभाजी को सजाए मौत, रवि जी बहुत सही, लेकिन कैसे सजाए मौत? काट के, पीट के, कैसे? चिथड़े उड़ा के। बहुत सही, बहुत सही जा रहे हो, तुम में औरंगजेबी दिमाग है बच्चे। वर्टिकली, मैडम वर्टिकली कैसे काटते हैं ये तो बताओ। अब मुझे तो नहीं पता, चलो तुम लोग सजा सुन लो। औरंगजेब ने कवि कलश और औरंगजेब ने कवि कलश और संभाजी को सजा दी, इनके एक एक अंग हर दिन काटो और इन्हीं के सामने कुत्तों को खिलाओ। बेचारा कवि कलश ब्राह्मण था, सात दिन में मारा गया। लेकिन संभाजी ने मरते मरते पूरे महाराष्ट्र को बताया कि उनकी रगों में शिवाजी का खून था। तेईस दिन तक संभाजी इस टॉर्चर को झेलते रहे। अब संभाजी के मरने के बाद महाराष्ट्र दोबारा से जल पड़ा। संभाजी के मरने के बाद संभाजी का भाई राजा राम, जिसकी पत्नी थी येशुबाई, गद्दी पर बैठे। कौन? राजा राम और इसकी पत्नी जो बड़ी ताकतवर थी, नाम था ताराबाई। राजा राम की भी मृत्यु सत्रह सौ में हुई और सत्रह सौ में ही ताराबाई ने अपने बेटे शिवाजी सेकंड को गद्दी पर बैठाया। किसको बैठाया? शिवाजी सेकंड को। अब देखिए यहां पे ध्यान रखिएगा, ये जो बच्चा है शाहू, ये सत्रह सौ सात में रिलीज किया जाएगा जेल से। इसको तब तक जेल में ही रहने दो, लेकिन याद रखना क्योंकि आगे का इतिहास यही चलाएगा। क्लियर? तो शाहू को कहां रखा गया था? ग्वालियर। ग्वालियर की जेल में मुगलों की बी-, मुगलों के बीच में ही यह बच्चा पाला गया था। इसीलिए शाहू कभी भी मुगलों के खिलाफ नहीं जाते थे, क्योंकि बचपन में ये मुगल राजकुमारियों के साथ ही खेले थे। राइट? तो यहीं पे क्लास खत्म करते हैं with the heroic death of Sambhaji. तो प्लीज रिमेंबर संभाजी ऑल्सो। एक चीज, एक फैक्ट बच गया। औरंगजेब का बेटा जिसका नाम था अकबर सेकंड, अपने पिता की नीतियों के खिलाफ विद्रोह करके संभाजी के यहां रहने आया था। उसको लगा कि संभाजी उसकी मदद करेंगे, लेकिन संभाजी तो उसको भी अय्याशी कराने में लग गए। तो like this he left to Mecca. जब उन्होंने देखा कि संभाजी युद्ध लड़ेंगे ही नहीं, केवल मौज करेंगे, तो ये जो लड़का था औरंगजेब का, ये मक्का के लिए रवाना हो गया। ओके, thank you, धन्यवाद।